हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग। बच्चों आज इस लेक्चर में हम शुरू करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स का, उर्दू मीडियम का Mathematical Logic, और इसको हम उर्दू में कहते हैं रियाज़ियाती मंतिक। तो रियाज़ियाती मंतिक यानी Mathematical Logic में हम ये जो चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं, ये इंग्लिश जो लैंग्वेज है उससे काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर सिमिलरिटीज़ है। मुतशाबिहत हम देखेंगे अगर यहाँ तो बहुत ज़्यादा अपने को देखने को मिलती है। काफ़ी ज़्यादा हम देखेंगे कि बहुत ऐसे कुछ कुछ वर्ड्स रह गए, कुछ मैक्सिमम टॉपिक्स ऐसे रह गए जो ऐसा लगेगा जैसे हम इंग्लिश का ग्रामर पढ़ रहे हो। तो हम यहाँ पर ये सारी चीज़ों को देखते हुए चल रहे हैं और आसान चैप्टर है, स्कोरिंग भी है, इसमें आप आउट ऑफ मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। और फर्स्ट चैप्टर है और अच्छा चैप्टर है, आप इसके अंदर पूरे पूरे मार्क्स ले सकते हैं। शुरू से इस चैप्टर को पढ़ते रहिए और एक एक लेक्चर को देखते हुए चलिए। आ, कुछ भी अगर दिक्कत रहती है तो आप बिल्कुल बता सकते हैं। ये लेक्चर जो है हमारे फिलहाल का ये जो पहला लेक्चर है हमारा, इसमें मैं आपको थोड़ा बेसिक बताऊंगा, फिर उसके बाद में हम धीरे धीरे एग्जाम्पल कैसे हल करने हैं, मसाले कैसे हल करने हैं, ये सारी चीज़ें भी देखते हुए चलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला ये जो मैं आपको बता दूं, ये लेक्चर मेरा यूट्यूब के ऊपर जो आप देख रहे हैं, यूट्यूब पर भी ये लेक्चर आ रहा है। तो इस यूट्यूब पर अगर आप मेरा ये लेक्चर देख रहे हैं तो मेरी आप लोगों से एक आजिज़ाना रिक्वेस्ट है कि आप मेरे इस लेक्चर को आपके सभी फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, चैनल को आप भी सब्सक्राइब कर लीजिए और आपके सभी फ्रेंड्स को बोलिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जैसे जैसे कंटेंट इसके ऊपर नया नया आता रहेगा आप लोगों को उसके नोटिफिकेशन वगैरह मिलते रहेंगे और आप लोगों को ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और मेरा नंबर भी अगर आपके पास में नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ से मेरे ऐप का लिंक उसके अंदर है, मेरा App Download करने का तरीका, आ, उसके अंदर नोट्स वगैरह देखने का तरीका, ये सारी चीज़ें जो है मेरे उस यूट्यूब लेक्चर डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद आपको वहाँ से समझ में आ जाएगा। नंबर भी मेरे WhatsApp के वहाँ पर दिए हुए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसे मैं आपको बता रहा था, हमारा जो पहला चैप्टर हम यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हैं Mathematical Logic। तो इसमें बच्चों आप लोगों को मैं क्लियर करते हूँ, यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं पहले कुछ जुमलों की किस्में। जुमलों की किस्में कौन सी कौन सी होती है, जैसे आप हम डेली लाइफ के अंदर डेली लाइफ के अंदर हम यूज़ करते रहते हैं। जैसे एक होते हैं सवालिया जुमले होते हैं, हुक्मिया जुमले होते हैं, फ़जाइया जुमले होते हैं, एलानिया जुमले होते हैं। तो पहले बात करते हैं सवालिया जुमले। सवालिया जुमले वो जुमले जिसके अंदर कुछ सवाल पूछा जा रहा हो। जैसे मैं अगर किसी को सवाल पूछ लूँ कि आप क्या करते हैं, आपका नाम क्या है, आप कौन हो, ये सारे जुमले जो है ना हमारे सवालिया जुमले बनते हैं। जैसे अगर मैं एग्जांपल लेके यहाँ पर लिखूँ, आपका नाम क्या है, आपका नाम क्या है, मैंने ऐसा सवाल पूछ लिया। तो आप यहाँ पर मैं कह रहा हूँ आपका नाम क्या है, तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि ये एक सवालिया जुमला हो गया। दूसरा, इसी तरह हम यहाँ पर इसी तरह और भी जुमले लिख सकते हैं, आप कौन हो, आप कहाँ रहते हैं, ये सारी जो हमारे डेली लाइफ के अंदर हम जो जुमले बोले जाते हैं ये सवालिया जुमले बनते हैं। दूसरा है हुक्मिया जुमलिया, हुक्मिया जुमला। हुक्मिया जुमले में क्या होता है, जैसे अगर मान लीजिए अगर कोई हुक्म दिया जा रहा हो, जैसे मैं एग्जांपल के लिए आपको यहाँ पर दूँ, कुछ जुमले ऐसे रहते हैं जहाँ पर रिक्वेस्ट की जाती है, हुक्म दिया जाता है। जैसे एग्जांपल के लिए मेरे लिए पानी लेकर आओ, मैंने बोला मेरे लिए, जैसे मैंने बोल, हम, हम डेली लाइफ के अंदर ये एग्जाम्पल यूज़ करते रहते हैं, मेरे लिए पानी लेकर आओ, दरवाज़ा बंद कर दीजिए, दरवाज़ा बंद कर दो, एक ऑर्डर होता है, दरवाज़ा बंद कर दो, खिड़की बंद कर दो, ये सारे जो जुमले हम यहाँ पर डेली लाइफ में इस्तेमाल करते हैं हुक्मिया जुमले की कैटेगरी में आते हैं। हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, इंग्लिश ग्रामर अपने को पूरा नहीं पढ़ना है यहाँ पर। उसके बाद में आते हैं फ़जाइया जुमले, जिसे एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस हम इंग्लिश में कहते हैं, जिसमें ताज्जुबिया जुमले भी हम इसको कहते हैं, ताज्जुब जिसमें किया जाता है। तो ये सारे जुमले जो हमारे बनते हैं ताज्जुबिया जुमले हो गए, फ़जाइया जुमले भी इसको हम कहते हैं। उसके बाद हमने लिखा है एलानिया जुमला, जो कि अपना काम का है फिलहाल, एलानिया जुमला। सादा जुमला जो होता है जिसके अंदर एक सिंपल सा सेंटेंस, सिंपल सेंटेंस हम जिसको सादा जुमला भी कह सकते हैं। सादा जुमला जो हमारा यहाँ पर हम लेने वाले हैं, यानी जिसके अंदर हम एकदम सिंपल सा, जैसे अमर एक अच्छा लड़का है, एक सवाल मैंने मतलब यहाँ पर एक मैंने जुमला आपको बोला, अमर एक अच्छा लड़का है। अब अमर यहाँ पर मैंने बोला, यह इस तरीके से मैं लिख सकता हूँ, उमर एक अच्छा लड़का है, उमर एक अच्छा लड़का है। तो यहाँ पर ये जुमला जो है मेरा एकदम सिंपल सा सेंटेंस है। और ये देखिए इसके अंदर ना हमने क्या लिखा है, उमर के बारे में हमने बताया है कि उमर एक अच्छा लड़का है। यहाँ पर इस तरीके से हमने एक जुमला बोला है। अब यहाँ पर कैसा है, डेली लाइफ के अंदर ये एग्जाम्पल्स हमने यहाँ पर जो लिखे हैं ये हमारे डे टू डे लाइफ में हम काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो अब हम यहाँ पर स्टार्ट जो करने वाले हैं अपने चैप्टर को, वो स्टार्ट करेंगे सेंटेंस से, यानी एक सादा जुमला किसे कहते हैं। सादे जुमले हमने यहाँ पर एक जुमला जो लिखा हो, एक सादा जुमले की ये एग्जाम्पल है, जिसे हम एलानिया जुमला भी कह सकते हैं या सादा जुमला कह देते हैं अभी के लिए। तो कुछ होते हैं बयान। सबसे पहला हम यहाँ पर जो डिस्कस करने वाले वो है बयान से, इसको हम स्टडी करेंगे। सारी चीज़ें मैं रफ करता हूँ। तो बयान, बयान किसे कहते हैं? बयान जैसे हम आमतौर पर इस्तेमाल करते हैं जुमले को कि बयान दिया गया, स्टेटमेंट, इंग्लिश में इसको कहते हैं स्टेटमेंट। जैसे पुलिस के केस में आपने अक्सर सुना होगा बयान देना, स्टेटमेंट देना। तो यहाँ पर हम क्या कहते हैं, तो बयान जो होता है ना वो दो तरीके के होते हैं। बयान दो तरीके मीन्स उसकी दो हम कीमतें ले सकते हैं। कीमत क्या होती है इसकी, जैसे अगर मैं बोलूँ यहाँ पर बयान मतलब हम कह सकते हैं कुछ जुमला जो होता है, यानी किसी ने कोई बयान दिया तो वो सच होगा या झूठ होगा।
किसी ने चोरी की है और कोई उसके बारे में ये बयान दे रहा है। अब कोई कह रहा है कि उसने चोरी की है, जैसे एक लड़का है जिसका नाम मैं मान लेता हूँ, कोई एक फला फला लड़का है जिसका नाम है अमर। अमर एक लड़का है जिसने चोरी नहीं की है, हम यहाँ पर अज्यूम करके चलते हैं। और एक लड़का है अमर जिसने चोरी नहीं की है और कोई उसके बारे में इस तरीके से बयान दे रहा है कि उसने अमर ने चोरी की है, तो ये बयान उसका गलत बयान हो गया। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं बयान की। बयान वो जुमला होता है, बयान उस तरीके का सेंटेंस या जुमला होता है जिसकी हम दो कीमतें लेते हैं। तो क्या क्या हो सकती है, एक तो इसकी कीमत जो होंगी या तो वो सही होगा, ठीक है, सही हम इसको लिख सकते हैं, या फिर और या फिर हम क्या कह सकते हैं इसको, गलत जुमला ये हो सकता है। या तो ये बयान जो होगा सही होगा या फिर वो क्या हो सकता है, गलत हो सकता है। इसकी जो कीमतें बनेगी वो क्या होंगी, ट्रू होंगी या फॉल्स होगी, सही या गलत। तो बयान जो होता है ना वो एक ऐसा जुमला होता है जिसकी दो कीमतें हो सकती है, या तो वो ट्रू होगा या फॉल्स होगा। अब मान लीजिए हमें किसी ने कोई सेंटेंस यहाँ पर दिया, जैसे मैं कह रहा हूँ यहाँ पर एक सेंटेंस, हम यहाँ पर कुछ डेली लाइफ के एग्जाम्पल लेते हैं जिसमें हम समझते हुए चलेंगे इसको। अब मैं यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल लेता हूँ। सूरज मशरिक से, सॉरी, सूरज मशरिक से निकलता है। मैं ये एग्जाम्पल्स को रफ कर दे रहा हूँ। सूरज मशरिक से निकलता है, एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर लिखा हूँ। कुछ डेली लाइफ के एग्जाम्पल मैं यहाँ पर लिखूंगा तो आप लोग यहाँ पर समझते हुए चलिएगा और आ, कुछ अगर आपको पूछना रहा तो आप पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं सूरज जो है मशरिक से निकलता है, सभी को पता है सुबह हम उठते हैं तो देखते हैं सूरज जो है मगरिब मशरिक से निकलता है, मगरिब में जाके डूबता है। तो एक ये जुमला है यहाँ पर, और ये जुमला जो है इस जुमले की हम दो कीमतें ले सकते हैं। देखो दो कीमतें में दो कीमतों में से एक कीमत इसकी हो सकती है। तो अब पहले हम जुमले को अच्छे से पढ़ेंगे और देखेंगे क्या वो एक सादा जुमला है। तो जवाब दिख रहा है एक सादा जुमला है। और सादा जुमला होने के साथ ये किस तरीके का जुमला है, क्या ये सही है या गलत है? तो इसका जवाब है सही, क्योंकि सूरज जो है मशरिक से ही निकलता है। अगर सूरज मशरिक से निकलता है तो मतलब ये जुमला जो है एक सही जुमला है। तो मतलब ये क्या है, एक स्टेटमेंट है। स्टेटमेंट वो उसे हम कहते हैं जिसकी या तो ट्रू वैल्यू होंगी या फॉल्स वैल्यू बनेगी, जिसके बारे में आसान लफ्ज़ों में अगर मैं कहूँ तो स्टेटमेंट यानी बयान वो होता है जिसकी या तो ट्रू वैल्यू होंगी या वो फॉल्स बनेगा, यानी वो सही होगा या गलत होगा, दोनों एक साथ एक ही साथ में नहीं हो सकते। जैसे अगर हम कोई भी एक एग्जाम्पल ले ले, जैसे मैं अगर बोलूँ आम का कलर पीला होता है तो ये एक सही जुमला है। अगर मैं बोलूँ सेब का कलर लाल होता है, मतलब थोड़ा गहरा मैं इस तरीके से कह रहा हूँ, समझ लीजिए, सेब जो है लाल कलर में से होती है तो ये भी एक जुमला सही है। उसी तरह अंगूर हरे होते हैं, ये भी एक जुमला सही है। इसी तरह अगर मैं बोलूँ कि यहाँ पर अगर बोले एग्जाम्पल केले का कलर जो है वो सफ़ेद होता है, तो ये एक गलत जुमला हो गया। तो इस तरीके के जुमले हम अगर कह रहे हैं और वो जुमलों की वैल्यूज़ अगर अपने को मालूम पड़ी है, उनकी कीमतें यानी वो सही है या गलत है, तो इस अगर तरीके को हम पहचान पा रहे हैं तो वो बनता है बयान। तो बयान जो होता है हमेशा उसको बोलेंगे जिसकी कीमत जो हो या तो सही रहेगी या गलत रहेगी। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए बयान जो होते हैं ना, सिंपल जो हम सेंटेंस को हम क्या है किससे जाहिर करते हैं, सिंबल के ज़रिए से जाहिर किया जाता है, अलामत के ज़रिए से। अब मान लीजिए ये मैंने बोला सूरज मगरिब से निकलता है, अब यहाँ पर मैं आपको मशरिक से निकलता है। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल मैं आपको बोलूँगा, जैसे एग्जाम्पल कुछ प्रैक्टिस के लिए भी मैं आपको दे दूंगा, आप इसके लिए आपको रिकमेंड करूँगा अपना जो मैथमेटिक्स का Chapter 1 है उसकी जो पहले वाली एक्सरसाइज है, पहले वाली मश्क है, वो इसी के ऊपर डिपेंड करती है कि आपको उसमें जुमले दिए गए हैं, उसमें से अपने को जुमले को पहचानना है कि जुमला किस तरीके का है। जैसे एग्जांपल के लिए अगर मैं बोलूँ, जैसे अगर मैं बोल रहा हूँ आपका नाम क्या है और मैंने आपको पूछा बताइए क्या ये बयान है या नहीं है, तो जवाब होगा ये बयान नहीं है। क्यों बयान नहीं है? क्योंकि ये एक सवालिया जुमला है जिसमें मैं आपको पूछा जा, पूछ रहा हूँ कि आपका नाम क्या है। अगर आप अपना नाम यहाँ पर पूछा जा रहा है तो अब मैं बोलूँगा आपको एक, या मैं एक सवाल लिख रहा हूँ आपका नाम क्या है, और पूछा जा रहा है कि भाई ये सही है या गलत है, तो इसका कैसे हम सही या गलत बता सकते हैं? यहाँ पर थोड़ी कुछ समझ में आ रहा है सही है या गलत है आपका नाम पूछने से। हाँ, अगर कोई जुमला पूछा जाता था सादा सा जिसकी कीमत बन सकती थी, हम खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। जैसे मैंने एग्जाम्पल के लिए बोला था आम का कलर सफ़ेद होता है, अब मैं अगर ये बोलूँगा तो जो जानता है इसको वो फटाक से पकड़ लेगा, हाँ गलत जुमला है ये कि आम का कलर तो पीला होता है, सफ़ेद कैसे हो सकता है। हाँ, आम की बात कर रहा हूँ, कैरी की बात नहीं कर रहा हूँ, वरना कैरी की बात करोगे तो कैरी हरी हो जाती है। अब वो एक एग्जाम्पल कॉमन सेंस वाली बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर जो है हम यहाँ पर बात करते हुए चलेंगे कि जो जुमले होते हैं, अगर हमने मान लिया कि कुछ बयान अपने को पता चल गया, तो बयान को ना हम सिंबल यानी अलामत पी क्यू आर एस इनसे जाहिर करते हैं, ठीक है। बयान को जो है ना हम यहाँ पर किससे जाहिर करते हैं, पी क्यू आर एस टी वगैरह वगैरह, इससे हम बयानों को जाहिर करते हैं। अब अपने पास में क्या होता है, बयान होता है। इसके बाद में देखिए बयान को फिर हम क्या करते हैं, आ, फिर यहाँ पर हम कुछ कनेक्टिव्स यूज़ करते हैं। कनेक्टिव्स क्या होती है इस चीज़ को समझते हैं।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे हम बात कर रहे थे, हम आ, <clears throat> बात कर रहा था मैं जुमलों को हम किससे जाहिर करते हैं। जुमलों को हम सिंबल पी क्यू आर एस से जाहिर करते हैं। अब बात करते हैं सादा जुमला किसे कहते हैं। देखो हम जो है ना सादा जुमला यानी सिंपल सेंटेंस, सिंपल सेंटेंस, सेंटेंस नहीं स्टेटमेंट, स्टेटमेंट, और यहाँ पर भी बयान लिखना, सादा बयान। सादा बयान क्या होता है? सादा बयान मतलब ऐसा बयान जिसके अंदर सिर्फ एक ही अपने को बयान देखने को मिलता है, वो दो बयान का कॉम्बिनेशन नहीं होता है। मतलब यहाँ पर अगर एग्जाम्पल के लिए मैं अगर बोलूँ आपको, जैसे चीन भारत का या हिंदुस्तान का पड़ोसी मुल्क है, ये एक जुमला मैंने लिखा। दूसरा मैंने लिखा दो जमा दो बराबर चार और तीन ज़रब दो बराबर छः होते हैं। अब इस जुमलों के अंदर फ़र्क देखते हैं। यहाँ पर पहले वाला जुमला जो दिख रहा है इसमें सिंपल सिंपल क्या लिखा है, चीन भारत का पड़ोसी मुल्क है, जिसमें हम देख सकते हैं ये सिर्फ एक ही जुमला है, है ना। यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है, एक ही जुमला दिख रहा है, चीन भारत का पड़ोसी मुल्क है। लेकिन दूसरा वाला जो हम देख सकते हैं यहाँ पर, देखो बयान जो है ना इस तरीके से भी लिखा जा सकता है, मसावत की शक्ल में भी लिखा जा सकता है, क्योंकि ये भी जो है ना बयान जो हम कह रहे हैं, मसावतें जो बनती है हमारी इक्वालिटीज, तो वो भी हमारी बयान बनती है। जैसे अगर मैं बोलूँ यहाँ पर दो जमा दो बराबर चार, क्या ये सही है? तो हाँ जवाब सही है, तो ये एक बयान बन गया और इसकी कीमत क्या है, सही है। मैं अगर बोलूँ दो जमा तीन बराबर छः, तो ये गलत है। दो जमा तीन बराबर पाँच होता है जबकि छः दिख रहा है, तो मतलब ये बयान है और इसकी की, सही कीमत क्या है, गलत है, मतलब इसकी कीमत क्या है, गलत है। तो ये एक सही जुमला है, ये गलत जुमला है, तो ये भी बयान बनेंगे हमारे, याद रखिएगा। तो अब यहाँ पर मैंने बोला आपको कि दो जमा दो क्या है, चार है, और तीन जम तीन ज़रब दो छः होता है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि ये और आ गया है बीच में और ये और दो जुमलों को जोड़ रहा है। तो ऐसे जुमले जो है हमारे, ये सिंपल सा सादा सेंटेंस नहीं बनेगा, क्योंकि यहाँ पर एक जुमला ये है, दूसरा जुमला ये है। हम क्या कर सकते हैं, इसको अलग अलग करके लिख सकते हैं, इसको भी अलग कर सकते हैं, इसको भी अलग कर सकते हैं। तो ऐसे जुमले जहाँ पर हम लॉजिकल कनेक्टिव्स यानी जोड़, उसको उर्दू में कहते हैं मंतक, मंतकी या फिर मंतकी जोड़, मंतकी जोड़, मंतकी जोड़ बोले तो इसको इंग्लिश में कहते हैं लॉजिकल कनेक्टिव्स। जैसे और हो गया, या हो गया, इसी तरह और भी है अपने पास में, लेकिन आमतौर पर जो हम लिखते हैं और या, जैसे यहाँ पर और के ज़रिए से मैंने ये और ये स्टेटमेंट को जोड़ा हो, तो ये ऐसे जोड़ जो हमारे लॉजिक में या फिर इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर अगर हम बात करते हैं इंग्लिश ग्रामर में, जहाँ पर हम दो जुमलों को जोड़ते हैं एंड के ज़रिए से या फिर और के ज़रिए से। एंड, एंड पता होगा आपको एंड के मतलब क्या होते हैं, और। तो जब हम दो जुमलों को जोड़ रहे हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, लॉजिकल कनेक्टिव्स कहते हैं इंग्लिश में, और उर्दू में कहते हैं मंतकी जोड़। तो मंतकी जोड़ कौन से कौन से होते हैं, अब हम वो देखने वाले हैं। तो मंतकी जोड़ को हम समझते हैं, उससे पहले मैंने आपको बता दिया कि ये जो जुमला है हमारा ऊपर का, ये एक सादा जुमला है। दूसरे वाला जो जुमला है, इस जुमले को हम कहते हैं मुरक्कब, मुरक्कब बयान। ये वाला जो जुमला है इसे हम क्या कहते हैं, मुरक्कब बयान। ठीक है, एक होता है सिंपल सेंटेंस और एक होता है कंपाउंड, जिसको हम कहते हैं इंग्लिश, इसको हमने कहा ऊपर वाले को सादा और नीचे वाला जो दिख रहा है जिसमें दो कंबाइन होकर आए हैं, इसे हम कहते हैं मुरक्कब बयान। तो पहले वाला हमारा एक सादा जुमला हो गया, दूसरे वाला हमारा एक मुरक्कब बयान हो गया, जहां पर लॉजिकल कनेक्टिव्स की मदद से दो या दो से ज्यादा बयानात को जोड़ा जाता है, उसे हम कहते हैं मुरक्कब बयान। और जहां पर सिर्फ एक ही सेंटेंस दिख रहा है, एक ही अगर जुमला, एक ही बयान दिख रहा है, उसे कहते हैं सादा बयान। सादा बयान यानी एक सेंटेंस, एक बयान। और जहां पर एक से ज्यादा, दो या फिर दो से ज्यादा जुमलों को एक साथ जोड़ा जाए और के जरिए से या किसी और कनेक्टिव्स के जरिए से, जोड़ के जरिए से, तो उसे हम कहते हैं मुरक्कब बयान। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम इनके ट्रूथ टेबल, सच के जुदूल मालूम करने की कोशिश करते हैं। स्क्रीनशॉट लेना है ले लीजिए, रफ करता हूं मैं। अब सच का जुदूल क्या होता है ये चीज को हम समझेंगे। अपने पास लॉजिकल कनेक्टिव्स कौन से कौन से है पहले मैं आपको ये बता देता हूँ। सच का जुदूल देखने से पहले हम लॉजिकल कनेक्टिव्स के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला हमारे पास में मंतकी जोड़ में से हेडिंग दीजिएगा, मंतकी जोड़, इंग्लिश में कहते हैं इसको लॉजिकल कनेक्टिव्स। मंतकी जोड़ इसको इंग्लिश में कहते हैं लॉजिकल कनेक्टिव्स, उर्दू में कहते हैं मंतकी जोड़। तो मंतकी जोड़ कौन से कौन से हमारे पास में है, अब ये वाले हम यहाँ पे सारे कनेक्टिव्स लिखेंगे। सबसे पहले आता है हमारे पास में एंड, अब मैं जाऊँ यहाँ पर आपको एक टेबल बनाऊंगा और वो सारे एक साथ लिख कर दूंगा, फिर आप उसको अपने पास में लिख के रखिएगा। सबसे पहले नंबर पर आता है और, ठीक है, इंग्लिश में इसको कहते हैं एंड। यहाँ पर साइड में मैंने इंग्लिश में उर्दू में लिखा, उसको इंग्लिश में कहते हैं एंड। इसकी अलामत होती है ये ए, उल्टा ए, वी, सॉरी, इसकी अलामत होती है उल्टा वी। तो मैं ऊपर लिख देता हूँ यहाँ पर, ये है नाम उसका, ये भी इंग्लिश में नाम है उसका, इंग्लिश में ये है उसकी अलामत। उसके बाद में है, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, ठीक है, उसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, उसका नाम है कंजक्शन, ओरिजिनल नाम जो होता है कंजंक्शन, और उर्दू में इसको कहते हैं इत्तेसाल, उर्दू में इसको कहते हैं इत्तेसाल। ये याद रखिएगा। इसके बाद दूसरे नंबर पर आता है, दूसरे नंबर पर आता है या, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं और। इसका सिंबल होता है वी, ये इसका उल्टा वी था, इसका वी है, और इसे उर्दू में कहते हैं इन्फिसाल, इंग्लिश में कहते हैं डिसजंक्शन, उर्दू में कहते हैं इन्फिसाल। इन्फिसाल। तीसरे नंबर पर आता है इम्प्लाइज, ठीक है, तीसरे नंबर पर आता है इम्प्लाइज। इम्प्लाइज उर्दू में इसको कहते हैं इफ देन, इंग्लिश में इसको अगर तब, सॉरी अगर डैश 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 तब, यानी इफ देन इसको इंग्लिश में कहते हैं। याद होगा आपको, इंग्लिश में यूज़ किया होगा इसको, इफ देन सेंटेंस। इसका जो सिंपलाइज सिंबल होता है ना, इस तरीके की अलामत होती है इम्प्लाइज। इंग्लिश में इसको कहते हैं इम्प्लीकेशन, इसको इंग्लिश में कहते हैं इम्प्लीकेशन, उर्दू में कहते हैं दलालत या मशरूत, मशरूत या दलालत, दलील से बना दलालत। फोर्थ नंबर पर हम लिखेंगे यहाँ पर डबल इम्प्लाइज। फोर्थ नंबर पर है हमारा डबल इम्प्लाइज, अगर और सिर्फ अगर, अगर और सिर्फ अगर। इसको इंग्लिश में कहते हैं डबल इम्प्लाइज, या फिर इंग्लिश में इसको कहते हैं if and only if, and only if. इसका जो अलामत होती है वो इस तरीके की होती है, डबल एरो। ठीक है, नीचे लिखना चाहिए था कि जो अलामत होती है वो ऐसी होती है, ये ऊपर वाले को। और इसका जो होता है इंग्लिश में इसको कहते हैं डबल इम्प्लाइज या फिर डबल इम्प्लीकेशन या इम्प्लाइज। ओके, डबल इम्प्लाइज। और इसकी हम क्या कहते हैं, दूसरी दलालत, दो शर्तें, दूसरी दलालत भी कह दिया आपने तो चलेगा, काफ़ी इतने सारे नाम तो मैंने आपको सारे बता दिया है इसके अंदर, एक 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 सभी बता दिया हूँ। अगर आपने इसका टेबल बनाया है तो अच्छी बात है, ये आप अपने पास में इन अलामत के साथ में नाम उर्दू में याद रखिएगा, क्योंकि इसके बाद से हम जो है इंग्लिश में ही इसके नाम इस्तेमाल करने वाले हैं। तो जो जो मैंने बताया हूँ इसके आप उर्दू में नाम याद रख लीजिएगा, ताकि आपको ये पता रहे कि इसको क्या कहते हैं। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो ये जो है ना, इनको नाम याद रख लेना। एक बार मैंने आपको बता देता हूँ फिर से, यहाँ पर जो है मैंने आपको बता दिया हूँ इनको नाम क्या है, और या अगर तब एक और ऐड कर लेना जिसको हम कहते हैं नॉट, यानी नेगेशन, नफ़ी। वो इसमें नहीं आता है लेकिन ऐड कर लेना नफ़ी, इसको इंग्लिश में कहते हैं नॉट। सिंबल होता है इस तरीके का टिल्ड, और इसको क्या कहते हैं नेगेशन। ठीक है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दिया हूँ, याद रखिएगा ये सारी चीज़ों को।
ठीक है, अब ये हो गया अपना टेबल को याद रखिएगा। अब इसके ऊपर बनाते हैं हम लोग ट्रूथ टेबल। ट्रूथ टेबल किसका क्या बनाना है, एक एक करके ट्रूथ टेबल बनाएंगे हम। आ, इसका ट्रूथ टेबल बनाएंगे, और का, फिर या का, फिर अगर तब का, फिर इसका। मतलब मैं इनके अब नाम जो है ना ये नहीं लूँगा, अब मैं इसके ये वाले नाम यूज़ करूँगा, एंड, और, इम्प्लाइज, डबल इम्प्लाइज। ठीक है, याद रखिएगा। मैं अब कभी भी जो बोलूँगा ना आप इसको अच्छे से याद रख लेना, एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। मैं जो बोलूँगा अब नाम यहाँ से आप उर्दू में सब लिख के दे दिया हूँ आपको, आप उर्दू में याद रखिएगा। हम जो कॉमन नाम यूज़ करने वाले हैं जो इसके आमतौर पर लिए जाते हैं, जैसे एंड हो गया, एंड का, फिर उसके बाद में और बोले तो ये वाला और, उर्दू वाला और, या उर्दू ये वाला और नहीं, ठीक है, एंड और के लिए, और बोले तो ये वाला ओ आर वाला और, या के लिए, और इम्प्लाइज ये वाले साइन के लिए, अगर तब के लिए, और if and only if double implies. अब ये वाले याद रखिएगा क्योंकि मैं कंफ्यूजन नहीं करना चाहता हूँ आपको, इसलिए मैं ये नाम नहीं लूँगा, वरना आप और अगर बोलूँगा तो इधर वाला और समझोगे या फिर इधर वाला और समझोगे, तो इसलिए मैं सिर्फ ये वाले नाम लूँगा। अभी जब जब एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे हम तो ये वाले ही हम यूज़ करेंगे नाम, ताकि कंफ्यूजन आपको क्रिएट ना हो। तो जब भी एंड बोलूँगा तो समझ जाना अपने उर्दू में और है उसका मीनिंग, और मैं अगर मैं और बोल रहा हूँ तो आप समझ जाना उसका उर्दू में या मीनिंग ले रहा हूँ मैं, ठीक है, इस तरीके से। चलो अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम नेक्स्ट टॉपिक देखने वाले हैं सच का जुदूल। क्या होता है सच का जुदूल, ट्रूथ टेबल क्या होता है, इसको समझते हैं। पहले हम बात करेंगे कंजंक्शन के लिए, यानी और वाले कंजंक्शन। यहाँ पहला नाम लिख दिया मैंने, इसका सिंबल क्या है ये, इंग्लिश में कहते हैं इसको एंड। ठीक है, क्या होता है इसका टेबल, जुदूल क्या होता है वो बनाते हैं। देखिए अगर अपने पास में दो जुमले हैं, एक P है और एक Q है, और P Q को जोड़ा गया है किससे, एंड के ज़रिए से। P और Q दो जुमले हैं मेरे पास में, और इन P और Q को जोड़ा गया है एंड के ज़रिए से। तो अब जब भी कभी हम जुदूल बनाएंगे ना, आप उसके अंदर एक बात का ख्याल रखिएगा, उसके अंदर आप एक बात का ख्याल रखिएगा, यहाँ पर नंबरिंग करना बराबर प्रॉपरली वन टू थ्री ऐसे। अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं P और Q को मैंने जोड़ा हूँ किसके ज़रिए से, सिंबल एंड के ज़रिए से। तो अब यहाँ पर देखिए हम कुछ कीमतें लेंगे, जैसे आपको चैप्टर एहतेमाल के बारे में याद होगा, उसमें हम क्या करते थे, जब एक कॉइन को टॉस किया जाता था तो उसके अंदर अपने को या तो चीत आता था या पट, यानी हेड या फिर टेल। उसी तरह दो कॉइन को टॉस किया जाए तो क्या होता था, दोनों हेड हो सकते थे, एक के ऊपर हेड, एक के ऊपर टेल, एक के ऊपर टेल, एक के ऊपर हेड, या फिर दोनों टेल, ऐसा भी हो सकते थे। अब यहाँ पर मैं कह रहा हूँ, मान लीजिए एक स्टेटमेंट P है, दूसरा Q है, एक बयान Q P है, दूसरा Q है। पहला केस ये पॉसिबल हो सकता है कि दोनों भी कैसे हो जाए, ट्रू हो।
इंग्लिश में उसको ट्रू कहते हैं। उसकी जो ट्रूथ वैल्यू इंग्लिश में कहते हैं ट्रूथ वैल्यू, यानी उसकी सही कीमत। सही कीमत क्या है? ट्रू होती है। अगर कोई दोनों सेंटेंस अगर सही अगर है, यानी उनके बारे में जो बोला गया है वो सच है तो ट्रू बोलेंगे। अगर जो भी उनके बारे में बयान दिया गया है वो गलत है तो उसको बोले जाएगा फॉल्स। ठीक है, तो यहाँ पर याद रखेंगे। तो पहला जुमला ये, पहला अब यहाँ पर हम केसेस बना रहे हैं, पॉसिबल केसेस कितने चांस बन सकते हैं। तो पहले दोनों टी हो सकते हैं, पहला टी दूसरा एफ हो सकता है, पॉसिबिलिटीज है ये भी कि भाई पहला जुमला सही हो दूसरा गलत हो। तीसरा ये है कि पहल, तीसरा, तीसरे में क्या हो सकता है कि पहला गलत हो जाए दूसरा सही हो जाए, ये भी हो सकता है, संभावना है इसकी। और पांच, चौथा ये है कि हो सकता है कि दोनों जुमले जो बोले जा रहे हैं वो दोनों गलत हो। अब इसके बाद अपने पास पांचवी कंडीशन बन ही नहीं सकती, पॉसिबल ही नहीं है। अगर बनाने की कोशिश करोगे तो इसमें से कोई एक आ जाएगी, या तो दोनों सही रहेंगे या दो एक सही एक गलत होगा, पहला सही दूसरा गलत, या फिर पहला गलत दूसरा सही, और तीसरा चौथा केस ये है कि दोनों गलत होंगे। पांचवी कंडीशन बना ही नहीं सकते आप। तो पॉसिबल कीमतें अगर निकालोगे ना दो के लिए तो बस ये चार ही की आ सकती है। अब इसके अंदर आपको क्या याद रखना है, इसमें आपको ये याद रखना है, अब शॉर्ट ट्रिक के जरिए से आप इस चैप्टर को याद रखिएगा। मैं जो ट्रिक बता रहा हूँ ना उस ट्रिक के अगर फॉलो करोगे ना तो आप ऐसे ही क्वेश्चन के आंसर बना लेंगे एग्जाम में, और ट्रिक को ही फॉलो कीजिए, बाकी ज़्यादा दिमाग पे टेंशन लेना ही नहीं है। तो अब मैं जैसे यहाँ पर बोल रहा हूँ आपको पी एंड क्यू, इसके लिए अंदर आपको क्या याद रखना है, दोनों सही रहे तो सही होगा, दोनों भी टी अगर रहे तो सही होगा, अदरवाइज यानी अदर केसेस में ये क्या बनेगा, फॉल्स बन जाएगा। कौन? एंड, यानी कंजंक्शन। अगर दोनों सही रहे तो सही होगा, बाकी दूसरे जितने भी केसेस हैं वो चाहे कुछ भी रहे लेकिन अलग अलग, दोनों एक जैसे रहे, सेम मतलब सही दोनों रहे तो सही होगा, अदर केसेस में T F F T F F F रहा तो उन केसेस में ये फॉल्स होता है। तो ये होता है कंजंक्शन यानी एंड। ठीक है, इसी तरह अब मैं लेता हूं दूसरे नंबर पर और, ठीक है, और मतलब ये वाला और नहीं, या वाला और। दूसरे नंबर पर मैं हेडिंग देता हूं यहां पर या, और उसका सिंबल क्या है अपने पास में, ये वाला सिंबल है वी। उसका साथ ही साथ इसी के अंदर बना देते हैं, यानी पी और क्यू। मैं एक ही इसके अंदर दोनों भी काम कर देता हूं, अपना काम बच जाएगा। ठीक है, और के केस में क्या याद रखना है, ये तो सबके लिए कॉमन है, ये चार जो है सबके लिए कॉमन है। अब इसका टेबल क्या बनेगा, देखो इसका जुदुल क्या बनेगा। अगर दोनों फॉल्स रहे, इसमें क्या ट्रिक बता रहा हूँ, ट्रिक याद रखिएगा, इसके अंदर ये ट्रिक है, दोनों फॉल्स रहे तो फॉल्स होगा, यानी ये भी एफ रहा ये भी एफ रहा तो एफ होगा, बाकी जितने भी केसेस है उन सारे केसेस में ये ट्रू बनेगा। इसका एकदम अपोजिट है, उल्टा ही है।
ठीक है, अगर टी रहा तो ये क्या होंगे, अगर सॉरी दोनों टी रहे, इसके केस में क्या बोला था, एंड के केस में दोनों टी रहे तो टी होगा, बाकी केसेस में फॉल्स। और इसके केस में क्या बोला, अगर दोनों फॉल्स रहे तो फॉल्स होगा, बाकी केसेस में टी, अपोजिट है एक दूसरे के। ठीक है, तो आज के लेक्चर में तो यहाँ तक के मैं इसको बता दिया हूँ आपको, यहाँ पर ख़त्म करते हैं इसको। जो जो बताया उसको अच्छे से पढ़िएगा और इस लेक्चर को पूरा अच्छे से देखिएगा, क्योंकि इसके बाद में हम जो है एग्जाम्पल सॉल्व करना शुरू कर देंगे इस चैप्टर के ऊपर। तो ये सारी चीज़ें आपको पहले आना ज़रूरी है। ठीक है, आज के लेक्चर को यहाँ पर ख़त्म करते हैं। इसीलिए मैंने बोला हूँ आपको, आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं उन सभी को मेरे चैनल का लिंक को शेयर कीजिए, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आप भी आपके सभी फ्रेंड्स को भी बोलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर इसी तरह अगर जो जो मैं लेक्चर्स इसके ऊपर अपलोड करूँगा तो आपको लेक्चर्स मिलते रहेंगे। स्टडी करते रहिए, बेस्ट ऑफ लक। और जो भी डिस्क्रिप्शन में मैंने बोला हूँ आप जाके डिस्क्रिप्शन चेक ज़रूर कीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे ऐप का भी लिंक मिल जाएगा, मेरा नंबर भी आपको वहाँ पर मिल जाएगा, और आपको वहाँ पर मेरे कलरफुल नोट्स वगैरह के बारे में जो मैंने सैम्पल नोट्स के बारे में बताया था वो भी उसके अंदर डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर देखिए, आपको सारी चीज़ें वहाँ से दिखाई देगी। तो आज का लेक्चर को यहाँ ख़त्म करते हैं, इसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर में इसके आगे कंटिन्यू करेंगे। स्टडी करते रहिए, बेस्ट ऑफ लक।